nid study YouTube channel में आपका स्वागत है। तो जो भी स्टूडेंट vinobabhaveuniversity semester 1 में है, जिनका कल result जारी कर दिया गया था, कल लगभग रात को 10 बजे result जारी हुआ था, तो वह result का केवल शॉर्ट लिस्ट था, उससे आपको पता चल रहा था कि आप पास हैं कि प्रमोट हैं, कि आपका result पेंडिंग में डाल दिया गया है, केवल उससे वह पता चल रहा था। लेकिन आज पूरा Marks Sheet जारी हो गया है, ठीक है। यानी आप कौन से सब्जेक्ट में कितना मार्क्स लाए हैं, कौन से सब्जेक्ट में फेल हुए हैं या कितना मार्क्स है, ठीक है, वह आज पूरा आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, ये पूरा Marks Sheet जारी हो गया है। तो कैसे इसको आपको डाउनलोड करना है, मैं सारा आपको प्रक्रिया बताऊंगा, ठीक है। आप केवल देख लीजिए पहले इस Marks Sheet को, उसके बाद मैं आपको वहीं बताऊंगा कि कितना मार्क्स लाया है, किसमें फेल है, किसमें प्रमोट है, सारा बताऊंगा। तो चलते हैं हम लोग। तो अपना Marks Sheet देखने के लिए या Marks Sheet जो भी आपका result आया है उसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने गूगल में जाना है और सर्च बार में आपको लिखना है vbu, जिस प्रकार से मैंने पहले वाले वीडियो में आपको बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग सर्च बार में लिख देते हैं vbu, B V U, ठीक है। उसके बाद जैसे आप vbu लिखिएगा, उसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको नीचे में vinobabhaveuniversity का वेबसाइट दिखाई देगा। जिस प्रकार से हम लोग पहले वाले वीडियो में किए थे, ठीक उसी प्रकार से आपको इस वीडियो में भी करना है। तो इस वेबसाइट पर हम लोग यहाँ क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपको एक ब्राउज़र चुनना है, जो भी आपके पास ब्राउज़र है। हम लोग यहाँ क्रोम पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही क्रोम पर आप क्लिक करिएगा, आप vinobabhaveuniversity के वेबसाइट के अंदर चल जाएंगे, ठीक। उसके बाद उसी प्रकार से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको वही result वाली जगह पर जाना है, ठीक है। तो हम लोग स्क्रॉल करके वही result वाली जगह पर आ गए हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ result का दिख रहा है एक, तो जो यहाँ लोगो दिख रहा है result का, इसी पर आपको क्लिक करना है। तो हम लोग यहाँ क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में यहाँ जो ये था ना, ये पीडीएफ था कि आप जो शॉर्ट लिस्ट था कि आप किस में पास हैं, किस में प्रमोट हैं, इससे वाला पता चल रहा था। लेकिन अब इस बार यह काम नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा फिर से result, यहाँ देखो, यहाँ दिख रहा होगा result, यहाँ भी result है। तो इसी के नीचे क्या लिखा हुआ है, क्लिक है टू नो your marks, यानी अपने मार्क्स को जानने के लिए इस पर क्लिक करें। तो इसको हम लोग क्लिक कर देते हैं, इसी पर आपको भी क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, मैं आपको पूरे अच्छी तरह से बताता हूँ। यहाँ थोड़ा सा यहाँ लोड हो रहा है, ठीक है, लोड होने दीजिए इसको। तो लोड हो गया। उसके बाद आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर नीचे लाल कलर में दिखाई दे रहा होगा क्लिक है फॉर result, result के लिए इस पर यहाँ क्लिक करें। तो यहाँ हम लोग क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप क्लिक टू result पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपको कुछ पेज दिखाई देगा, इसको आपको अच्छी तरह से भरना है। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको पहले सेलेक्ट कोर्स, यानी आप यूजी में पढ़ते हैं कि पीजी में पढ़ते हैं कि एफ वाई जी पी में पढ़ते हैं, उसी को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो हम लोग क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपको चुनना है एफ वाई जी पी, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, पीजी दिया हुआ है, एफ वाई जी पी दिया हुआ है, यूजी जनरल दिया हुआ है, यूजी दिया हुआ है, बीएड दिया हुआ है। तो इसमें आप कौन से सेमेस्टर में पढ़ते हो, एफ वाई जी पी में पढ़ते हो, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपका यह सेलेक्ट हो गया एफ वाई जी पी। उसके बाद आपको सेमेस्टर अपना सेलेक्ट करना है। तो कौन से सेमेस्टर का result आया है, semester 1 का, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग semester 1 लिख देते हैं, यानी सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको सेलेक्ट स्ट्रीम करना है, यानी कौन से स्ट्रीम रखे हो, आर्ट्स रखे हो कि साइंस रखे हो कि कॉमर्स रखे हो।
तो यहाँ पर जो भी स्टूडेंट आर्ट्स वाले हो, ठीक है, इसी पर आपको क्लिक करना है, ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंसेज, तो इसी पर हम लोग क्लिक कर देते हैं, ठीक है। यहाँ आर्ट्स वाले अभी हम दिखा देते हैं, उसके बाद आप अपना देख लीजिएगा। बाद आपको यहाँ पर रोल नंबर आपको लिखना है, ठीक है, यहाँ पर रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर लिख करके अपना result देख सकते हो। तो यहाँ हम लोग क्लिक करते हैं और रोल नंबर लिख लेते हैं। सही आप मतलब अपना रोल नंबर लिख लीजिएगा। उसके बाद नीचे में आपको गेट result दिखाई देगा, इसी पर आपको क्लिक करना है। तो हम लोग गेट result पर क्लिक कर देते हैं। तो देखो जैसे आप गेट result पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देगा, go back and search again. तो यहाँ आपको कुछ देर रुकना है, ठीक है, ना कि वापस चल जाना है। कुछ देर के बाद आपको मार्क्स जो भी आपका जो Marks Sheet है, ठीक है, वह आपको यहाँ दिख जाएगा। तो कुछ देर रुकने के बाद आपको Marks Sheet दिख जाएगा। आप यहाँ देख सकते हो Marks Sheet आ चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना Marks Sheet देख सकते हो कि कौन से सब्जेक्ट में आप कितना मार्क्स लाए हो, ठीक है। तो यह इकोनॉमिक्स मेजर रखा है, इसमें बी प्लस आया, इसमें भी बी प्लस है, इसमें फेल है, एफ का मतलब फेल है, इसमें पी का मतलब पास है, ठीक है, और इसमें सी ग्रेड लाया है। तो इस प्रकार से आप अपना भी result देख सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना देख लीजिएगा कैसे डाउनलोड करना है, मैं आपको बता देता हूँ। देखो यह स्टूडेंट जो है ना प्रमोट है, यानी कि नेक्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम तो दे सकता है, लेकिन इसको फिर से एक बार एग्जाम देना पड़ेगा semester 1 का, जिसमें मतलब ये फेल है। किसमें फेल है? तो साइबर डिफेंस में, इस सब्जेक्ट का इसको फिर से एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है, जब semester 1 का एग्जाम होगा 2024 वालों का, सेशन 2024 से 28 वालों का। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, क्लिक है टू प्रिंट result. यदि आपको इसका पीडीएफ निकालना है तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है।